स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आपके अर्धवार्षिक परीक्षा आने वाली है। उसी के रिगार्डिंग जो निर्देश प्राप्त हुए हैं वो हम मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। इसमें आपको पता लगेगा कि आपका परीक्षा का पैटर्न किस प्रकार का है और उसमें किस प्रकार के प्रश्न पत्र पूछे जाएंगे। तो चलिए देखते हैं इस सर्कुलर को। उपयुक्त विषय के अंतर्गत लेख है कि शासकीय अनुमोदन प्राप्त जारी विभागीय शिविरा पंचांग में उल्लेखित समयावधि के अनुरूप कक्षा 9 से 12 हेतु अर्धवार्षिक परीक्षा का आयोजन समान परीक्षा की व्यवस्था अनुगत इस कार्यालय के पूर्व प्रसारित संदर्भ के अनुसार किया जाएगा। तो देखिए, आपके जो अर्धवार्षिक परीक्षा का आयोजन है नौवीं से बारहवीं तक की, वे 11 से लेके चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक हैं और कक्षा छः से आठ तक की अर्धवार्षिक परीक्षा का आयोजन भी विद्यालय स्तर पर किए जाना है और कक्षा एक से पाँच तक के अध्य जो अध्ययनरत विद्यार्थी हैं उनकी अर्धवार्षिक परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाकर विद्यार्थी की सतत व्यापक मूल्यांकन जो सीसी के पोर्टफोलियो है उसके अनुसार ही शिक्षकों द्वारा आकलन के आधार पर ग्रेड किया जाएगा। तो आइए देखते हैं इसका पाठ्यक्रम क्या है। कोविड की परिस्थितियों को मद्देनजर रखते हुए R S C R T ने एवं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर द्वारा समस्त कक्षाओं के लिए पाठ्यक्रम का संक्षिप्तीकरण हेतु निर्धारित पाठ्यक्रम का 60% भाग अर्धवार्षिक परीक्षा हेतु निर्धारित किया गया है। जो आपका वेटेज है उसमें 60% ही है। देखिए, परख टेस्ट पहली से सातवीं नॉन बोर्ड एग्जाम है, जो जैसे बोर्ड वाले एग्जाम को हम नहीं देख रहे हैं, एक से सात तक नौवीं और ग्यारहवीं के लिए चार परीक्षाओं का आकलन किए जाने हैं, प्रथम, द्वितीय, अर्धवार्षिक और वार्षिक। जो आपको प्रथम परख हुए थे उसका वेटेज रहेगा दस परसेंट, मतलब कि बीस नंबर का। द्वितीय परख का कितना रहेगा, वही दस प्रतिशत बीस अंक का। फिर आपकी जो अर्धवार्षिक हो रही है उसका वेटेज रहेगा आपके फाइनल एग्जाम जो बाद में आपका मार्कशीट बनेगी उसके अंदर तीस प्रतिशत का, मतलब कि साठ अंक। और फिर वार्षिक परीक्षा होगी उसका पचास प्रतिशत रहेगा, जो सौ अंक का रहेगा। और जो बोर्ड की परीक्षाएँ हैं, जो बोर्ड वाले हैं आठवीं, दसवीं और बारहवीं वालों के लिए प्रथम परख का रहेगा बीस प्रतिशत जो आपके हो चुके हैं, द्वितीय परख का बीस प्रतिशत और अर्धवार्षिक का साठ प्रतिशत। जो बोर्ड द्वारा भेजे गए जो आंतरिक मूल्यांकन है बीस परसेंट अंकों के निर्धारण इन्हीं परीक्षाओं के आधार पर किया जाना है। जो आप इनमें नंबर लाके आएंगे उन्हीं में से बीस प्रतिशत अंक आपको जो आगे भेजते हैं स्कूल से वे आपको दिया जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या हैं। इक्कीस जून से प्रारंभ किए गए आओ घर बैठे सीखें, इसमें हमें व्हाट्सएप पर जो क्विज़, गृह कार्य, वर्कशीट करवाई जा रही थी उनके पोर्टफोलियो बनवाए गए थे। और साथ ही कक्षा एक से आठ तक की कार्य पुस्तिकाएँ जो आपकी चलाई गई हैं उन्हीं के आकलन में से आपको परीक्षा में आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। और प्रति विद्यार्थी संधारित पोर्टफोलियो वर्कबुक विविध आयोजित परीक्षा आकलन तथा मौखिक परीक्षा, योगात्मक आकलन और कक्षोन्नति का अंतिम आधार भी वही रहेगी, जो कि वर्कबुक पोर्टफोलियो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, पहली से दूसरी का पचास प्रतिशत पहचान आधारित प्रश्न तीस नंबर के आएंगे और जो कार्य पुस्तिका पोर्टफोलियो है वे बारह नंबर की है और मौखिक परीक्षा अठारह नंबर की, टोटल साठ नंबर। इसी प्रकार कक्षा तीन से पाँच पचास प्रतिशत वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे एक एक नंबर के, रिक्त स्थान जैसे सही गलत बहुवैकल्पिक तीस नंबर के होंगे। फिर कार्य पुस्तिका पोर्टफोलियो की आधारित बारह नंबर और मौखिक परीक्षा अठारह। कक्षा छठी से आठवीं का देखते हैं, सत्तर प्रतिशत लिखित आधारित रहेगा, बाकी बीस प्रतिशत कार्य पुस्तिका पोर्टफोलियो का रहेगा और दस प्रतिशत मौखिक एग्जाम रहेगी। कक्षा नौ से दस अस्सी प्रतिशत लिखित लिखित परीक्षा आधारित और बीस प्रतिशत वर्कशीट जो आपकी पोर्टफोलियो है क्विज आधारित रहेगा। ग्यारहवीं से बारहवीं में नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में अस्सी प्रतिशत परीक्षा आधारित और बीस प्रतिशत हमारा आंतरिक जो पोर्टफोलियो है, आंतरिक मूल्यांकन के हैं, वे रहेगा। फिर आगे सब्जेक्ट वाइज दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। परीक्षा का पैटर्न भी दिया हुआ है, पहली से दूसरी का एमसीक्यू, तीन से पाँच में सही गलत बहुवैकल्पिक एक एक अंक के रिक्त स्थान आएंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न में। छठी से आठवीं में एक अंक के जैसे रिक्त स्थान सही वैकल्पिक और अति लघुनात्मक मतलब कि दो तीन लाइन के जो होते हैं लघुनात्मक तीन लाइन के और बीस प्रतिशत दीर्घ उत्तरात्मक मतलब पाँच लाइन से ज़्यादा के। नब्बे से ग्यारहवीं के भी दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो ये था बच्चों पूरा सर्कुलर जो आया है, इसी के अनुसार आपके पेपर होंगे और हमारे चैनल पर आपको बहुत सारे पेपर उपलब्ध हो जाएंगे, मॉडल पेपर, और उनमें से आपको काफ़ी सारे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। हो सकता है सारे के सारे आपको मिल जाएं, क्योंकि सही कई सारे प्रश्न जो होंगे वे आपको ज़रूर से ज़रूर से मिलेंगे। तो जुड़े रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।